जैजनेंदर बंदुओ, मैं राभुल जैन नमुकार चैनल पर आपका हर्दिक स्वागत करता हूँ दोस्तों आज इस वीडियो के माध्यम सम्झानेंगे कुछ ऐसे लोगों की मानसिक्ता के बारे में जो कोई अच्छा कारे तो जीवन में कभी करते नहीं हैं और यदि कोई व्यक्ति अच्छा कारे कर रहा हो तो उसका उपहास बनाएंगे, उसे क्रिटिसाइस करेंगे या कहीं न कहीं उसे बदनाम करने का परियास करेंगे और मैं किन लोगों की बात कर रहा हूँ, जैसे कि आप जानते हैं कि इस बार बकरा इत पर बहुत सारे जैन समाज के लोग आगे आए और उन्होंने एक परकार से देखा जाये तो एक मिसाल कायम करी सभी लोगों के सामने, केवल जैन ही नहीं, जैन लोग भी बहुत प्रसंसा कर रहे थे हैं हमारे पूरे जैन समाज की कि देखो किस परकार से इनों ने सैकड़ो पकरो की जान बचाई है लेगिन आज का हमारा देश का युवा ऐसा हो गया है जिसे अच्छे और बुरे में फर्क ही नहीं पता उसमें भी मैं हमेशा ये बात उठाता आया हूँ कि हमारे जैन समाज को जरूरत है अपने पैसे को सही दिशा में लगाने की और इस बार ये अनूठी पहल करते वे हमने देखा भी है आपने देखा कि इस परकार से दिल्ली चानी चोकी वहां की जो समाज है उन्होंने लगबग सो सवासो बकरो की जान बचाई ऐसे ही अभी तक सेंकडो हजारो बकरो की जान ये हमारी जीव दय संस्तान बचा चुकी है और बलकी आप अमीन अगर सराय बागपत में कभी जाएंगे तो आप जाकर देखेगा कैसे वहां पर सेंकडो बकरो का पालन पोशन किया जाता है जब तक भी वो जीवित रहेंगे या खुद अपनी मृत्यू को प्राप्त नहीं हो जाते तो उनका पूरा पालन पोशन किया जाता है बहुत सारे लोगों के मन में संदे होता है कि राहुल जी अगर आमने बकरे प्राप्त होती है आप किसी और के कारण से हमें नरगती प्राप्त हो तो यह भी कितना बड़ा पाप का बंद है तो इसी वज़े से मैं आप लोगों से यही कहना चाहता हूँ कि ऐसे लोगों का पूरी तरह से बहिशकार होना चाहिए ऐसे लोगों के लिए कड़े विरोध कई आने के लिए आप ये निंदा करके आपना कंटेंट वाइरल करते हैं या और वहां पर बैठे वुए लोग जो पीछे से हस रहे हैं तो उनकी भी मानसिक्ता का पता चलता कि वो भी किस मानसिक्ता के शिकार है एक कहावत है ना कि जैसा खाए अंग वैसा होए मन तो जो लोग सुबा शाम सिर्फ भक्षन करते हों मास का भक्षन करते हों उन लोगों से आप अपेक्षा ही क्या रख सकते हो जो शुद्शाकाहरी व्यक्ति होगा और ये बात हम नहीं कह रहें ये परमानिक हो चुकी है और अभी भी ऐसे बहुत सारे लोग आपको मिलेगे जो पूरी तरह से शुद्शाकाहरी है और वो पहलवानी भी करते हैं बड़े बड़े उन्होंने गोल्ड मैडल तक भी जीते हैं और वो फिर भी पूरी तरह से शाकाहरी हैं उन्होंने मासाहर जीवन में कभी छुआ ही नहीं तो अगर आप अपनी सेहत के एसाब से भी देखें तो मासाहर आपके शरीर के लिए नहीं बनाएं और इससे भी बढ़कर बात में हैं तो लोग आज कही न कहीं नोन वेज को सपोर्ट करते हैं या कहीं न कहीं मासाहर के बारे में बहुत बड़ी-बड़ी बाते करते हैं कि इससे तो इतना सारा प्रोटीन मिलता है, यह मिलता वो मिलता है मैं आप से सिर्फ एक ही बात कहूँगा आप अपनी पूरी जिंदगी नोन वेज पर नहीं निकाल सकते लेकिन आप अपनी पूरे जीवन में वेजेटेरियन को अपना कर बहुत खुशाल जिंदगी जी सकते हैं अगर मैं आपसे कहूँ कि आपको daily non-wage खाना दिया जाएगा तो आप कितनी दिन खालेंगे एक समय होगा जब आपका शरीर जवाब दे जाएगा और उससे भी बढ़कर बात अगर किसी पक्षू को पक्षी को कोई बिमारी होती है तो जो non-vegetarian लोग हो है उन्हें ये भी ब भी फाइदबन्द चीज़ नहीं है मैं कभी किसी का विरौध नहीं करता और मैं कभी इस बारे में चर्चा करता भी नहीं लेकिन ये जो Daniel Fernandez जैसे लोग है जो जैन को कही न कही जैन मुसल्मान कह रहे हैं क्यों क्योंकि बकरा इत पर हमने कुछ जीवों की जान बचाने के लिए कही न कही वेश धारण किया कही न कही आपने आपको यह बताया कि देखी हम मुसल्मान है तभी हमें वो बकरे मिल पाए सही दामों पर यदि वहां जाकर हम जैन बनकर वो बगरे खरीदते, पहली बात तो बहुत सारे लोग शायद हमें बगरा बेशते ही नहीं, और जो बेशते तो वो बहुत उचे दाम पर बेशते हैं, चूँकि सभी को कहीं न कहीं पता है कि जैन कम्यूटी कैसी कम्यूटी है पूरे भारत में, जिस पर सबसे तो उसका भी हमें एक खामियाजा ही भुगतना पड़ता, तो इसी वज़ा से जितने हमारे पर रिसोर्सिस हैं, यानि कि लगबग 15 लाख रुपे जो चानी चोक समाज ने खर्च की है, उसके अंदर जितने बकरों की हम जान बचा पाए, जो महां की कमिटी ने ये काम किया यदि वो अपनी आइडेंटिटी बता कर ये काम करती, तो शायद वो इतने बकरों की जान नहीं बचा पाती, तो कोई भी वेश्धारन करने का, या मुसल्मान बनने का, या कुछ भी ढों करने का सिर्फ एकी कारण है कि जादा से जादा बकरों की या जीवों की जान बचा जा चुकी है, और अभी भी सेंकडो बकरों का प्रती दिन वहाँ पर लालन पोशन किया जाता है, यानि कि जब तक वो अपनी मृत्यों को सेंपराप्त नहीं हो जाते, तब तक पूरी उनकी देखभाल वहाँ पर की जाएगी, तो मेरी नजर में असले धर्म ये है, ठीक है हम बहुत सारा पैसा मंदिर में, तिर छेतरों में डोनेट करते हैं, करना भी चाहिए, क्योंकि हम जैन है, तो हमारा वो भी एक दाइत बनता है, लेकिन इसके साथ साथ, यदि हम अपनी कमाई की कुछ रहाशी, इस अच्छे कारी के लिए भी निकाले, तो मुझे लगता है कि जितना पुन, मैं कहता हूँ, अगर आप सो बार मंदिर जाते हैं, और वहीं पर आप किसी भी छोटी सी चीटी की भी जान बचाते हैं, तो जितना पुन आपको चीटी की जान बचाने पर मिलेगा, शायद उतना पुन आपको सो बार मंदिर जाने पर भी ना मिले, ऐसी म मेरी सोच है मैं यह नहीं कहता कि यह मैं जो कह रहा हूँ सही कह रहा हूँ हो सकता है आप कुछ अलग तरह से सोचते हो लेकिन फिर भी मेरा यह मानना है कि आप प्रति दिन अपना यह नियम बनाएं कि हम ऐसे कोई न कोई अच्छा कारे करेंगे जैसे अभी गर्मी बहुत है तो आप पक्षियों को दाना डालने का कारे करें गाएं को रोटी खिलाने का काम करें गाएं को कुत्ते को यह जो भी आप ऐसे लोगों की या ऐसे जानवरों की मदद कर सके जिनकी मदद के लिए कोई आगे नहीं आ रहा देखिए असलिप उन वहीं पर मिलता है ऐसी जगा पर हम अक्सर हम लोगों की सबसे बड़ी गलती क्या होती है हम ऐसी जगह डोनेट करते हैं, ऐसी जगह दान देते हैं, जहांपर पहले से ही बहुत सारे लोग लाइन में खड़े हैं दान देने के लिए, मैं यहाँ पर किसी का नाम नहीं ले रहा लेकिन आप खुष समस्दार भूके को रोटी कोई नहीं खिलाता, जिसका पेट पहले से भरा है, हम उसके पेट में रोटी ठूसने को तयार रहते हैं, लेगिन मैं आपसे सिर्फ यहीं बताना चाहूंगा, कि ऐसी जगा पर दान देने का कोई अभी प्राई नहीं है, कोई ओचित्ते नहीं है, असली दान वहीं पर लगता है, जहां पर सही में उसकी जरूरत हो जिसको, जब भी आप कहीं जाते हैं, तो बहुत सारे आपको रास्ते में बिकारी मिलते हैं, मैं क्या करता हूँ, मैं आपको अपनी जीवन के कुछ आपको थोड़े से कारिया बता देता हूँ, मैं जब भी घर से नि अखली बिकारी भी आपको मिलेंगे, जो सिर्फ पैसे के लिए भीक मांगते हैं, तो ऐसे बिकारियों को ना तो मैं सपोर्ट करता हूँ, नहीं मैं कभी उन्हें एक रुपया देता हूँ, मैं हमेशा उन लोगों की मदद करता हूँ, जो पेट से भूके हूँ, यह एक भूक आज के समय में अगर 10 लाग रुपय महीने के कमाता हूँ, तो मैंने सीधा से एक उसूल बनाया है कि अपनी कमाई का 5-10% मुझे अच्छे कारियों में खर्च करना है, अब वो अच्छा कारिया कोई भी हो सकता है, आपकी भले इंकम 1 लाग की हो, 10 अजार की हो, या 1 करोड क अगर आपको लगता है कि मेरी इंकम बहुत जादा है, और मैं 5-10% नहीं निकाल सकता, तो आप 2% से शुरुवात करें, 1% से शुरुवात करें, लेकि शुरुवात आज से ही करें, अगर आप अपने जीवन में ये गांट बांद लेंगे कि मैं अपने पैसे का कुछ अंच अच्छे कारियों में लगांगा, तो आपकी तरक्की को ना तो जीवन में कभी कोई रोक सकता है, और ना ही आपको कभी भी जीवन में कोई अर्चन आएगी, कोई अर्चन आती भी है तो वो बहुत temporary होगी, और जिसनी आपको उससे दिक्कत होने वाली थी, वो दिक्कत भी आपकी बहुत कम रह जाएगी, ये मेरे जीवन का नीकी एनुबाव है, मैं आपको किसी मंदिर में, किसी तिर्चेतर में दान करने के लिए नहीं कह रहा, मैं आपको सिर्फ कह रहा हूँ अच्छी जगा पर, और आप भी अपने मन में भावना भाव, कि अगले साल तक बकर जाजी नेदर